हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में 32 साइज़ का बैक नेक डिज़ाइन मैं आपके साथ शेयर करूँगी, जो बोट नेक पर है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग मेज़रमेंट लीजिएगा। सबसे पहले हमें क्या करना है, अस्तर के कपड़े को अपनी तरफ फोल्ड करके रखना है। कपड़े के बंद भाग को अपनी तरफ रखना है। एक लाइन ड्रॉ करके नीचे से कपड़े को सीधा कर लेना है। अब हमें यहाँ पर टोटल लेंथ ले लेनी है, तो जितनी भी लेंथ आप तैयार रखना चाहते हैं उसमें एक इंच मार्जिन का प्लस करके आप लीजिएगा। और ये डिज़ाइन बोट नेक के अकॉर्डिंग है, आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग बोट नेक का मेजरमेंट लीजिएगा। चैनल पर चार्ट अपलोड है, आप देख सकते हैं बोट नेक साइज़ का। तो 32 साइज़ में मैंने यहाँ पर लिया है शोल्डर एंड आर्म होल साढ़े छः इंच। शोल्डर एंड आर्म होल्स रखे हैं मैंने 6.5 इंच और चेस्ट का फोर्थ पार्ट यहाँ से आपको ले लेना है, आठ इंच लिया है मैंने और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखा है मार्जिन के लिए। एक इंच पे मैंने बैक पार्ट के आर्म होल की गोलाई दी है। मार्जिन आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, दो इंच भी ले सकते हैं। कमर कमर जो है वो छब्बीस इंच है और उसका फोर्थ पार्ट हमने यहाँ पर लिया है साढ़े छः इंच, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन का लिया है और हाफ इंच का मैंने ऊपर कंधे पे से शोल्डर को डाउन किया है। ये हमें बोट नेक ब्लाउज़ में करना होता है। अब हमें इसे कट कर लेना है। तो देखिए बैक पार्ट को हमने इस तरीके से कट कर लेना है और इसे मेन फैब्रिक पर रखकर कट कर लेंगे हम। ये देखिए बैक पार्ट हमारा कटिंग हो गया है और अब हमने यहाँ पर गले की विड्थ नाप लेनी है। तो जितनी भी आप रखना चाहें, साढ़े तीन इंच या चार इंच, तो मैंने यहाँ पर ली है साढ़े तीन इंच। अगर आप चार इंच रखना चाहें तो चार इंच भी आप रख सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। और ती यहाँ पर ऊपर वाला जो गला मैंने बनाया है उसकी लेंथ रखी है ढाई इंच। ढाई इंच पर मैंने एक मार्क कर लिया है और नीचे से जो छोटा नेक बनाया है उसके नीचे से हमें दो इंच पर मार्क कर लेना है और उसके बाद साढ़े पाँच इंच पर मैंने नीचे लेंथ पे मार्क किया है। इस तरीके से हमें शेप ड्रॉ कर लेना है। शेप जो ड्रॉ किया है हमने, पहले हम ऊपर वाला गला कट करेंगे, फिर हमने जो नीचे वाली लाइन ड्रॉ की है डिज़ाइन के लिए उसे हमने कट कर लेना है। तो देखिए नेक को हमने इस तरीके से कट कर लिया है। नेक हमारा कटिंग हो गया है। अब हम इसे देखिए दिख खुलने के बाद ये इस तरीके से दिखेगा। अब हमने इसे मेन फैब्रिक पर कट कर लेना है। तो इस तरीके से हम यहाँ पर बैक पार्ट को रखेंगे और इसे मेन फैब्रिक पर रखकर भी कट कर लेंगे। अगर आप फ्रंट पार्ट बनाना चाहते हैं तो चैनल पर काफ़ी सारे वीडियोस अपलोड हैं बोट नेक के आगे के भाग के, आप वो देखकर इसका फ्रंट पार्ट बना सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर इसे मेन फैब्रिक पर भी कट कर लिया है। इसमें अच्छी फिनिशिंग के लिए हम पेपर पेस्टिंग का यूज़ करेंगे। तो मैंने यहाँ पर डबल फोल्ड करके लिया है पेपर पेस्टिंग। उसे आपको इस तरीके से रख लेना बहुत रख लेना है। बहुत ही आसान तरीका है ये पेपर पेस्टिंग लगाने का। और पहले तो आपको पेन से एज it is marking यहाँ पर कर लेनी है, फिर साइड से वन इंच आप एक्स्ट्रा ले लीजिएगा।
इस इस तरीके से दोनों तरफ से हम वन वन इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे और इसे कट कर लेंगे। पेपर पेस्टिंग को हम अस्तर वाले पार्ट पर लगा लेंगे इस तरीके से। ये देखिए, इस तरीके से हमें प्रेस से चिपका लेना है। अगर आप नहीं चिपकाना चाहते तो आप सिलाई लगाकर भी इसे अटैच कर सकते हैं। अब हमें मेन फैब्रिक और अस्तर के कपड़े को इस तरीके से रखना है। तो पहले हम इसका जो एक्स्ट्रा पार्ट है पेपर पेस्टिंग का, उसे कट करके निकाल देते हैं ताकि सिलाई हमारी अच्छे से यहाँ पर लग जाए। ये देखिए, अब हमें मेन फैब्रिक को सीधा रखना है और जो अस्तर वाला पार्ट है हमने उसे इस तरीके से रख लिया है। पिन अटैच कर देना है यहाँ पर हमें। अब एक पैर का मार्जिन रखते हुए हम गले के ऊपर सिलाई लगाएंगे। देखिए इस तरीके से नेक के ऊपर हमें सिलाई लगानी है। तो अच्छे से फिनिशिंग के साथ हमने यहाँ पर सिलाई लगाकर कंप्लीट कर लिया है नेक के ऊपर। अब हमें इसका एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देना है। तो बीच का जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसे हम कट करके निकाल देंगे और इस तरीके से डिज़ाइन पर छोटे-छोटे कट लगा देने हैं। सिलाई के पास तक कट लगाने ही, ध्यान रखना है आपकी सिलाई ना कटे। सिलाई के पास तक हमें छोटे-छोटे कट लगा देने हैं। ये कट लगाने से कपड़ा अच्छे से फोल्ड हो जाता है अंदर की तरफ। अब हमें इस तरीके से देखिए नेक को कर लेना है और अस्तर को पूरा हम अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। आप चाहें तो यहाँ पर फोल्ड करने के बाद प्रेस लगा सकते हैं। अगर कोई सिलाई नहीं भी लगाते हैं तो देख सकते हैं आप काफ़ी अच्छी फिनिशिंग यहाँ पर आ जाती है। ये देखिए इस तरीके से हाथ से आपको फिनिशिंग कर देनी है या फिर आप प्रेस लगा सकते हैं। और मैंने यहाँ पर फिनिशिंग करने के बाद मैं ऊपर की तरफ सिलाई लगा देती हूँ। तो यहाँ पर एक कॉर्नर की या फिर एक पैर का मार्जिन रखते हुए आप अपने अकॉर्डिंग सिलाई लगा सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से नेक के ऊपर मैंने सिलाई लगा दी है और अब हम ऊपर वाले गले के ऊपर भी सिलाई लगा लेंगे। तो अगर आप यहाँ पर ऊपर नेक पर भी पेपर पेस्टिंग लगाना चाहते हैं तो जैसे हमने नीचे लगाया है उसी तरीके से गले की पट्टी जो है पेपर पेस्टिंग पर आप कट करके अस्तर वाले कपड़े के ऊपर रखकर इसे अटैच कर सकते हैं। और नहीं तो आप मेरी तरह उरेब पट्टी से भी नेक बना सकते हैं। तो साइड से हमने सिलाई लगा देनी है इस तरीके से और एक्स्ट्रा कपड़े को कट करके निकाल देना है। तो ये मेन फैब्रिक से जितना भी कपड़ा बाहर की तरफ आ रहा है उसे हम अस्तर के बराबर से कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लिया है हमने। अब हम ऊपर वाला गला तैयार कर लेते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पर उरेब पट्टी ली है। तिरछी पट्टी कट करनी है हमें अस्तर वाले कपड़े की और एक पैर का मार्जिन रखते हुए हमने यहाँ पर पट्टी को अटैच कर देना है। पट्टी अटैच करने के बाद छोटे-छोटे कट लगा देने हैं इस तरीके से। अब एक सिलाई हम पट्टी को इस तरफ करते हुए पट्टी के ऊपर लगा लेंगे।
पट्टी के ऊपर सिलाई लगाने के बाद हम इसे सिंगल फोल्ड कर लेंगे इस तरीके से। पट्टी को हमने सिंगल फोल्ड कर लेना है। अब हमें पट्टी को पूरा अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है। ध्यान रहे कि ऊपर ना दिखे। पट्टी को पूरा अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए ऊपर फिनिशिंग की सिलाई लगा देनी है इस तरीके से। सिलाई लगाने के बाद हम यहाँ पर प्लेट्स डाल लेंगे। तो प्लेट्स लगाने के लिए आपको इस तरीके से सेंटर मार्क करना है और उसके बाद इस तरीके से प्लेट्स डालनी है। दोनों तरफ हमने प्लेट्स लगा लेनी है। यहाँ पर फोर इंच की लेंथ में मैंने प्लेट्स लगाई है। अब हम नीचे की तरफ कमर पट्टी अटैच कर लेते हैं। कमर पट्टी की जो चौड़ाई ली है मैंने वो डेढ़ इंच ली है और उसे एक तरफ से फोल्ड कर लिया है इस तरीके से। अब हम हाफ इंच मार्जिन कवर करते हुए यहाँ पर कमर पट्टी को अटैच कर देंगे इस तरीके से। अब हमने एक सिलाई इस तरफ करते हुए पट्टी के ऊपर लगा लेनी है और कमर पट्टी को आप चाहें तो तुरपाई कर सकते हैं अंदर की तरफ कच्ची सिलाई लगाकर, या फिर आप इस तरीके से सिलाई लगा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर अच्छे से फिनिशिंग के साथ हमारा जो नेक है बोट नेक का डिज़ाइन वाला वो बन गया है। अगर आप चाहें तो इसे सिंपल भी रख सकते हैं और नहीं तो आप इसे लेस से डेकोरेट भी कर सकते हैं। लेस लगाने से जो लुक है डिज़ाइन का वो और भी अच्छा आ जाता है। तो मैंने यहाँ पर गोल्डन कलर की लेस ली है और सबसे पहले हम नीचे की तरफ लगाएंगे, फिर ऊपर की तरफ से डिज़ाइन बनाते हुए लेस को अटैच करेंगे। ये देखिए इस तरीके से पहले हमने नीचे की तरफ से एक लेयर लगा लेनी है और फिर जो मैंने मार्किंग की है आर्म होल्स की तरफ से, वहाँ से हमने इस तरीके से लेस को अटैच कर देना है ऊपर गले की तरफ से। और ये जो नीचे वाला आपको राउंड पार्ट दिख रहा है ऊपर वाले नेक के नीचे, यहाँ पर आप अपनी पसंद से कोई भी लटकन मोती वाली या फिर ट्रेजल्स लगा सकते हैं, या फिर आप कोई भी लेस का लटकन वाली जो लेस होती है वहाँ पर आप लगा सकते हैं, जिससे इसका जो लुक है वो और भी अच्छा आ जाएगा। नीचे हमने लेस लगा ली है और अब हम ऊपर की तरफ भी लगा लेंगे। तो ये जो डिज़ाइन हमारा वो बन करके कंप्लीट हो गया है। फ्रेंड्स, आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।